नमस्ते मेरी प्यारी जनतागण, कैसे हैं आप सब? I hope you all people are doing good, great and safe at your places. मेरा नाम है पलक राजपूत, आप सभी की कॉमर्स वाली दीदी एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आप सभी का Padhle 1130 Commerce पे। आज का जो टॉपिक है वो हमारे लिए होने वाला है Rectification of Error. मैं बहुत टाइम बाद चैनल पर दिख रही हूँ, पर कोई बात नहीं, कुछ कोविड इश्यूज हो गए थे, पर अब सब लोग ठीक हैं, हम लोग ठीक हैं, we are good, fit and fine and I hope you all people are also doing good, great and safe at your places. ठीक है, तो लास्ट चैप्टर जो हम लोगों ने पढ़ा था यूनिट 2 में हमारे Term 2 के चैप्टर के लिए, वो हमारा था बिल्स ऑफ एक्सचेंज। आप लोगों को I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। अ, इस, इस, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले और इसके बारे में सब कुछ बताने से पहले मेरे पास में एक डाउट था, मतलब मैं, मुझसे किसी ने पूछा था कमेंट सेक्शन में कि नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स क्या होते हैं, तो वो मैं यहाँ बता रही हूँ। Negotiable instrument लेट है पर ठीक है, कोई बात नहीं, काम चला लो। नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स वो इंस्ट्रूमेंट होते हैं जिसको आप लोग एक पर्सन से दूसरे पर्सन को दे सकते हैं। ठीक है, जैसे आपका चेक हो गया, बॉन्ड्स हो गए, स्टैम्प पेपर होता है आप लोगों का, बिल्स ऑफ एक्सचेंज होते हैं, प्रोमिसरी नोट्स होते हैं। ये सारी चीज़ें आप अपने हाथ पे साइन सिग्नेचर करके सील लगाकर आप किसी और व्यक्ति को दे सकते हैं और वो लॉ की नज़र में, गवर्नमेंट की नज़र में वो ऐसे एज अ करेंसी और लीगल नोट काम करते हैं। आपने अगर किसी को प्रोमिसरी नोट दिया है साइन कर कर कि मुझे आपको इतना पैसा इस तारीख को इतने परसेंटेज के साथ में देना है, ठीक है, आपकी सिग्नेचर है, आपका फर्म का डेजिग्नेशन वहाँ पर पूरा लिखा हुआ है, तो लॉ की नज़र में और बाकी पूरी दुनिया की नज़र में वो लीगल है। ठीक है, आप उससे डिनाई नहीं कर सकते हैं, आप ऐसे नहीं कह बोल सकते हो अरे मैं तो मस्ती कर रहा था, यूँ ही साइन करने का मन हुआ तो ऐसे साइन कर दिया, ऐसा नहीं है। ठीक है, तो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स वो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जिसको आप सिग्नेचर कर कर अपना डेजिग्नेशन देकर आप किसी और व्यक्ति को ट्रांसफ़र कर सकते हैं जो कि ट्रांसफरेबल है। ठीक है, वो इंस्ट्रूमेंट या वो पेपर या वो बिल्स या वो बॉन्ड्स जो कि ट्रांसफरेबल होते हैं, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक जा सकते हैं, उन्हें कहते हैं negotiable instrument. ठीक है, बाकी आपको डेफिनेशन और बारह बाकी जो भी बचा हुआ था वो सब वहाँ समझा दिया था। I hope आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। ठीक है, तो आज हम लोगों को पढ़ना है Rectification of Error, लेकिन इसको स्टार्ट करने से पहले एक डिस्क्लेमर ये है कि इसको स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को जर्नल पूरी क्लियर होनी चाहिए। जो हम लोगों ने वहाँ पर क्लियर वाला कॉन्सेप्ट पढ़ा था ना, वो यहाँ पर आप लोगों का क्लियर होना चाहिए, अदरवाइज आप इसकी एंट्रीज नहीं कर पाएंगे। Rectification of Error में होता क्या है ना कि बहुत सारी बुक्स होती हैं, मोहमाया दीदी होती हैं, जिस वजह से हम लोग, अ, गलती कर देते हैं कुछ चीज़ों में, टोटल मैच नहीं हो रहा होता है, अ, मिसबैलेंस हो जाता है कुछ ना कुछ, कोई एंट्री ही छोड़ देते हैं हम लिखना, तो जिस वजह से हमारा ट्रायल बैलेंस मैच नहीं होता है और फिर हमारे पास में आ जाते हैं एरर्स। ठीक है, तो उन एरर्स को जब हम रेक्टिफाई कर देते हैं तो उसे कहते हैं Rectification of Error. तो उसके लिए हमें एंट्रीज पता होनी चाहिए कि किसके लिए क्या एंट्रीज डलने वाली है। तो वो क्लियर कॉन्सेप्ट आप लोगों का क्लियर है, मैं ऐसा अज्यूम कर रही हूँ और मैं ऐसा मानती भी हूँ क्योंकि आप लोगों ने पढ़ा हुआ है और आप लोगों ने बहुत अच्छे मार्क्स लेकर भी आए हुए हैं, है ना। तो हम स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले आप सभी से निवेदन है, विनम्र अनुरोध है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक बटन को भी दबा दो, बेल आइकन को भी दबा दो, जिससे कि आपको कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट कभी भी मिस ना हो। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में गिवन है टेलीग्राम चैनल के लिंक, जिसको आपको फॉलो करना है, वहाँ पर भी अपडेट्स आते हैं, ठीक है। प्ले स्टोर पर Padhle ऐप है, जहाँ पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन चैनल के बारे में, आपके वीडियोस के बारे में, आपके कोर्स के बारे में पता चल जाती हैं, तो वहाँ जाकर आप उसे डाउनलोड कीजिए और अपने आप को रजिस्टर कराइए, ठीक है। तो बिना किसी देरी के हम लोग इसको शुरू करते हैं, क्योंकि ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। ये वन शॉट वीडियो होने वाली है आप लोगों के लिए, एक ही शॉट में हम लोग ख़त्म कर देंगे हमारा Rectification of Error. फिर हमारे पास में हमारा full and final last chapter बचेगा, जो कि होगा हमारा final Accounts of sole proprietorship, ठीक है। क्या फाइनल Accounts होते हैं, कैसे बनते हैं, क्या चीज़ें होती हैं, है ना। तो अब, अ, ये जो है Rectification of Error हम लोग शुरू करने जा रहे हैं। श्री गणेशाय नमः, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आपको पहले पता होना चाहिए कि एरर कितने प्रकार के हो सकते हैं। अब एरर जो है ना, यहाँ पे लिखा हुआ तो है, पर आपको समझ में आना चाहिए कि मैम आपने अभी एकदम से एरर बता दी। एरर कैसे होते हैं कि बहुत बड़ी-बड़ी फर्म्स होती हैं जिनके अकाउंटेंट जो मैनेजर्स होते हैं, कई बार कुछ गलती हो जाने की वजह से, किसी का कॉल आ जाने की वजह से, या कुछ भी हमारा ओवरसाइट होने की वजह से हम लोग लिखना भूल जाते हैं या कोई गलती कर देते हैं। अमाउंट 1000 की जगह 1 लाख लिख दिया, 1 लाख की जगह 1000 लिख दिया, ऐसा होता है रियल लाइफ में, ऐसा होता है, ठीक है। आप लोग बोलोगे कि मैम फिर वो अकाउंटेबिलिटी कहाँ गई जो आपने हमें पढ़ाई थी कि आप रिस्पॉन्सिबल हो अपनी ड्यूटी के लिए, तो कोई बात नहीं, ऐसा हो जाता है। असली ज़िंदगी किताबी ज़िंदगी से बहुत अलग होती है। कई बार ऐसे ज़ीरो लगाने की जगह ऐसे ज़ीरो भी लग जाते हैं, ऐसे बात करते करते इतने ज़ीरो लग जाते हैं। तो ये जो डिफरेंस आता है, इसको जब आप लोग रेक्टिफाई करते हो तो वो आप, आप लोगों के लिए होते हैं Rectification of Error करना, ठीक है। अब यहाँ पर आपको कुछ एरर पता होने चाहिए। आपकी बुक में है 4 एरर जिनके बारे में आपको पता करना है। सबसे पहला एरर है आपके पास में error of omission. अब ये क्या होता है, ओमिशन सुना है आप लोगों ने, ओमिट हो जाना, ठीक है, लिखने से भूल ही जाना, ठीक है, या तो लिखना ही भूल गए या आधा लिखा हुआ है, एक जगह लिख दिया दूसरी बुक में एंट्री नहीं हुई है, वो होता है error of omission. Error of commission, error of principle और compensating error. अब आपके ये 4 एरर्स हैं और इन चारों एरर्स के बारे में आपको अच्छे से पता होना चाहिए। मैं ऐसा क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि ये चारों एरर्स की थ्योरी पॉइंट इंपॉर्टेंट है। आप लोगों से कोई सा भी एक एरर लिख दिया जाएगा, अभी हमें नहीं पता है कि सब्जेक्टिव होने वाला है या ऑब्जेक्टिव होने वाला है, ठीक है। तो अगर सब्जेक्टिव एग्जाम हो गई तो अगर उसमें आपके पास में ऐसा कोई क्वेश्चन आता है 5 या 6 मार्क्स का कि जिसमें आपको कोई एरर दे देंगे और वो बोलेंगे कि बताओ कौन सा एरर है, error of omission है, कमीशन है, प्रिंसिपल है या compensating error है, तो आप लोगों को ये चारों एरर पता होने चाहिए। नाम में कंफ्यूज मत होना, बहुत बार ऐसा कंफ्यूजन होता है कि कमीशन और ओमिशन दोनों को सेम समझकर बच्चे करके आ जाते हैं, बच्चे करके आ जाते हैं, इसलिए ऐसा नहीं करेंगे आप लोग, ठीक है। तो चलिए error of omission समझते हैं। error of omission का मतलब होता है गाइज कि ये वो एरर है जहां पर या तो ट्रांजैक्शन कंप्लीटली ठीक है, या तो ट्रांजैक्शन कंप्लीटली आप लोगों ने लिखना भूल गए हैं या फिर आपने उसको पार्शियली ओमिट कर दिया है। पार्शियली मतलब एक जगह लिख दिया, दूसरी जगह आप लोगों ने लिखा ही नहीं, जर्नल एंट्री तो डाल दी पर लेजर में डालना भूल गए, ठीक है, तो वो एरर आप लोगों के लिए होता है error of omission, जहां पर जो चीज़ ओमिट हो चुकी है, ठीक है, जिसे हम लोगों ने लिखना भूल गए हैं, वो हमारे लिए होता है error of omission, ठीक है, from being recorded in the books of account. आप लोगों की जो बुक्स ऑफ अकाउंट है वहाँ पर आपने या तो कम्प्लीटली ही नहीं लिखा है या एक जगह लिख दिया दूसरी जगह आप लिखना भूल गए, वो होता है आप लोगों के लिए error of omission. Error of commission का मतलब क्या होता है, ये वो एरर्स होते हैं जो कि किस वजह से आते हैं मेरी प्यारी जनतागण, due to wrong recording. Record करना था सेल का लेकिन हमने कर दिया परचेज का, ठीक है। रॉन्ग पोस्टिंग, पोस्ट करना था राम के अकाउंट में, पोस्ट कर दिया श्याम के अकाउंट में। रॉन्ग कैरिंग फॉरवर्ड, फॉरवर्ड करना था बैलेंस एक हज़ार, फॉरवर्ड कर दिया एक लाख रुपए, ठीक है। रॉन्ग कास्टिंग, टोटलिंग करने में टोटल आ रहा था एटी फाइव थाउजेंड, लिख दिया eight thousand five hundred. Of subsidiary books और रॉन्ग बैलेंसिंग एटसेट्रा, ये यही वाली रॉन्ग बैलेंसिंग करना कि आपने जो बैलेंस लगाना था वो गलत बैलेंस लगा दिया आपने, डेबिट बच रहा था लेकिन आपने बैलेंस जो है वो क्रेडिट साइड के ऊपर बैलेंस करवा दिया। तो error of commission के अंदर भी चार तरीके के और एरर है, लेकिन error of commission समझ में आया आप लोगों को कि ये वो एरर्स हैं जो कि किस वजह से होते हैं, रॉन्ग रिकॉर्डिंग करने से, ठीक है, आपने या तो रिकॉर्डिंग गलत कर रखी है उन लोगों की, एक सेकेंड, हाँ ठीक है, या फिर रॉन्ग पोस्टिंग कर, करने की वजह से, रॉन्ग कैरिंग फॉरवर्ड, आपने जो आप हम नेक्स्ट पेज पे लेकर जाते हैं ना balance, to balance brought down to balance CD हम लोग करते हैं कैरिड डाउन, तो वो आप लोगों का जो है वो गलत हो गया है। कास्टिंग का मतलब होता है टोटल लगाना, टोटल आ रहा था एक लाख रुपए, आप लोगों ने एक हज़ार ही लिखा, बताओ निन्यानवे हज़ार का खर्चा करा दिया है, गलत बैलेंस कहाँ गया पता ही नहीं चल रहा है, ठीक है। तो जब स्क्रूटनी होती है बुक्स की तब ये सारे एरर्स पता किए जाते हैं। रॉन्ग बैलेंसिंग, हम बैलेंस गलत लगा के आज आ गए हैं, तो ये सारे एरर्स वहाँ पे आते हैं। error of commission का मतलब क्या होता है, जब आप कोई चीज़ गलत कर देते हैं, ठीक है, वो आपने सही नहीं की हुई है, तब जाकर आपको समझ में आता है कि अच्छा ओके यहाँ पर error of commission हुआ है, बैलेंस में गड़बड़ी दिख रही है, कैरिंग फॉरवर्ड गलत दिख रहा है, रिकॉर्ड गलत कर दिया है, तो वो हमारे लिए होता है error of commission. Error of commission जो होता है वो चार तरीके से है आपके पास में। रिकॉर्डिंग का एरर कर दे हो आप, ठीक है, रिकॉर्डिंग करी ही नहीं, या तो आपने गलत रिकॉर्डिंग कर दी, सेल का परचेज में, परचेज का सेल में, ठीक है, ऐसा कर दिया। कास्टिंग का एरर कर दिया आप लोगों ने। कास्टिंग का एरर करना मतलब क्या होता है गाइस, टोटल गलत लगा दिया आप लोगों ने, ठीक है, कैरी फॉरवर्ड गलत ले लिया या पोस्ट ही गलत कर दिया, शाम का अकाउंट राम में लिख दिया, राम का अकाउंट शाम में लिख दिया, तो ये वाले जो एरर्स होते हैं ये आप लोगों के कहलाते हैं error of commission.
अब आता है आपके पास में एरर ऑफ प्रिंसिपल। अब ये तो दिखते से समझ में आ रहा है कि प्रिंसिपल एरर मतलब क्या, सिद्धांत ही गलत कर दिया हम लोगों ने। जो मैं पहले बोल रही थी ना कि परचेस को, असेट को, या तो हम लोगों ने कैपिटल और रेवेन्यू जो हम लोगों ने चीज़ें पढ़ी थी कि एक कैपिटल नेचर होता है, एक रेवेन्यू नेचर होता है। तो कैपिटल नेचर की चीज़ों को या तो हम लोगों ने रेवेन्यू नेचर ट्रीट कर लिया है या फिर रेवेन्यू नेचर की चीज़ों को हम लोगों ने कैपिटल नेचर ट्रीट कर लिया है, तब जाकर आपका जो, जो एरर आता है वो आप लोगों के लिए होता है एरर ऑफ प्रिंसिपल। इसको पढ़ लेते हैं पहले। When a transaction is recorded in contravention of accounting principle, मतलब जहां पर आपका ट्रांजैक्शन जो है वो आपके accounting सिद्धांतों की बारह बजा के आ जाता है, ठीक है, जो accounting प्रिंसिपल्स हम लोगों ने पढ़े थे उनको फॉलो नहीं करता है, उसमें कोई गलत गलती कर देता है, it is known as error of principle. These errors occurs when proper distinction is not made between revenue और कैपिटल आइटम। ये एरर्स कब होते हैं? जब या तो आपको पता ही नहीं है कि कौन सा आइटम कैपिटल का है और कौन सा कैपिटल का है, कौन सा आइटम रेवेन्यू का है और कौन सा कैपिटल का है, ठीक है। जब आपके पास में डिस्टिंक्शन मतलब डिफ्रेंसिएशन ही बना हुआ नहीं है, आपको पता ही नहीं कौन कौन से आइटम का है, इसलिए बोला जर्नल और वो क्लियर वाला कॉन्सेप्ट क्लियर करके आओ। While recording a transaction in the books of account, such error do not affect the trial balance as amounts are placed on the correct side but in wrong, wrong account. होता क्या है इस एरर के अंदर, जब एरर ऑफ प्रिंसिपल होता है तो आप लोग क्या कर देते हैं कि आप प्रिंसिपल को गलत कर देते हैं। सपोज मान लीजिए कि आप लोगों ने परचेस का सेल में कर दिया, ठीक है, अब सॉरी परचेस का सेल नहीं, आप लोगों ने क्या करा कि असेट नेचर की चीज़ को आप लोगों ने रेवेन्यू नेचर ट्रीट कर लिया, ठीक है, या एक्सपेंस ट्रीट कर लिया। तो असेट, अगर आपने कोई असेट खरीदी, सपोज मान लीजिए आपने फर्नीचर परचेस करा है, एक लाख का फर्नीचर आप लोगों ने परचेस करा है, अब वो बेसिकली वो असेट नेचर की चीज़ है, लेकिन आपने उसको एक्सपेंस में लेके आ गए हैं, तो वो आप दोनों ही डेबिट होंगे, एक्सपेंस भी डेबिट होता है और असेट भी डेबिट होगी जब बढ़ेंगे तो। तो हो सकता है कि आप उसे करेक्ट साइड पर लिख कर आ रहे हैं लेकिन रॉन्ग अकाउंट में आप उसको पोस्ट कर रहे हैं। असेट को जब आप लोग एक्सपेंस ट्रीट कर लेते हैं तब जाकर आपका जो प्रिंसिपल एरर होता है, ठीक है, सपोज मान लीजिए एक लाख की असेट खरीदी थी, अब ये तो हम लोगों को पता है कि जब भी मेरी असेट बढ़ती है तो मैं उसको डेबिट कर देती हूँ, पर क्या किया कि उस एक लाख की असेट को आप लोगों ने असेट ना मानते हुए क्या ट्रीट कर लिया, एक्सपेंस, ठीक है, हमारा जो नॉर्मल एक्सपेंस होते हैं वो ट्रीट कर लिया। अब ये भी मुझे पता है कि जब भी मेरे एक्सपेंस बढ़ते हैं तो मैं उसको डेबिट करती हूँ, तो होगा क्या, इससे ट्रायल बैलेंस को कोई अफेक्ट नहीं होगा। ट्रायल बैलेंस में दो ही साइड चलती है, एक होता है डेबिट, एक होता है क्रेडिट, ठीक है। तो आपका जो बैलेंस था वो जाना तो डेबिट साइड पे ही था अल्टीमेटली, वो आप असेट से डालो या एक्सपेंस से डालो, वो जाना तो डेबिट साइड पे था। तो ट्रायल बैलेंस को तो कोई फर्क पड़ता ही नहीं है एरर ऑफ प्रिंसिपल से कि कुछ भी हो रहा हो, लेकिन क्या होता है कि आप उसे रॉन्ग अकाउंट में पोस्ट कर कर आ रहे हैं, वो आपका फर्नीचर में जाना था, आप उसे एक्सपेंस में लिख कर आ गए, तो वो गलती यहाँ पर ऐसे दिख जाती है। एरर ऑफ प्रिंसिपल से आपका ट्रायल बैलेंस अफेक्ट नहीं होता है। क्यों? क्योंकि आप उसका अमाउंट जो है वो करेक्ट साइड पर उतार कर आते हो लेकिन गलत अकाउंट में शो कर देते हैं।
तो गलत अकाउंट में शो करना भी एरर होता है, इसलिए हमारे लिए ये वाला एरर जो है वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, एरर ऑफ प्रिंसिपल। तो जब एंट्रीज करेंगे तब याद रखना इसको। एक होता है compensating error. Compensating errors वो होते हैं जो कि एक दूसरे को नलीफाई कर देते हैं, ठीक है, कि तू हुआ तू हुआ कोई बात नहीं, जीरो हो गया हमारा, इससे भी ट्रायल बैलेंस को कोई अफेक्ट नहीं होता है। देखो जैसे यहाँ पर लिखा है कि compensating errors are those errors the affect effect of which is nullified by another error of equal amount, ठीक है। ऐसे एरर्स जिनके, uh, जिनका इफेक्ट जो है वो बिल्कुल इक्वल हो जाता है, जीरो हो जाता है, ये हुआ ये हुआ बराबर, ठीक है। तो अब कैसे होता है वो, जिसमें जैसे एक एग्जाम्पल बोला है कि Shyam's account was debited with rupees hundred instead of one thousand. करना क्या था आप लोगों को, राम का अकाउंट जो था वो आप लोगों को डेबिट करना था वन थाउजेंड से इंस्टेड ऑफ रुपीज़ वन हंड्रेड। आपको राम के अकाउंट को एक हज़ार से डेबिट करना था, लेकिन आपने उसमें कितने रुपए डाले, सौ रुपये। तो कितने से कम डेबिट किया है आप लोगों ने, नौ सौ से। तो ये नाइन हंड्रेड का जो डिफरेंस है, एक जगह आपने बढ़ा के लिख दिया, एक जगह आपने कम करके लिख दिया, तो ये एक दूसरे को कॉम्पनसेट कर देंगे, ठीक है। इनका जो एरर है वो आपको ईजिली पता नहीं चलेगा, ठीक है। बुक में तो ऐसा कुछ आएगा नहीं कि आपको बुक पढ़नी है फिर एरर देखना है, आपको तो डायरेक्टली आंसर्स और क्वेश्चंस को, क्वेश्चंस को आंसर करना है, ठीक है। तो चार एरर होते हैं, error of omission, error of commission, error of principle और एरर ऑफ compensating errors, ठीक है। ओमिशन में या तो आपने एंट्री ही नहीं करी है, पार्शियली ओमिट हो सकता है या कम्प्लीटली ओमिट हो सकता है। एरर ऑफ कमीशन में आपने कुछ गलती कर दी है, गलत अकाउंट आपने गलत अकाउंट में पोस्ट कर दिया, ठीक है, गलत टोटल लगा दिया, गलत कैरी फॉरवर्ड कर दिया, गलत रिकॉर्ड कर दिया, तो वो सारी चीज़ों जब होती हैं तो आपके पास में आता है error of commission. Error of principle क्या होता है जनतागण, जब आप लोग सिद्धांतों को आ, समझते नहीं हैं और आप असेट को रेवेन्यू, रेवेन्यू को असेट ऐसा कुछ तो भी ट्रीट कर कर आ जाते हैं। कैपिटल और रेवेन्यू में जब आप लोग डिफरेंस समझ नहीं पाते हैं तब आपके पास में आता है error of principle. Compensating errors वो होते हैं जहाँ पर एक दूसरे के इफेक्ट से वो इफेक्ट जो होता है वो ज़ीरो हो जाता है, ठीक है। अब हमारा जो एरर ऑफ प्रिंसिपल है वो हमारे ट्रायल बैलेंस को बिल्कुल भी अफेक्ट नहीं करता है, क्योंकि भले ही हम लोगों ने एक दूसरे को गलत ट्रीट करा है लेकिन हमने सही साइड पर अमाउंट डाल दिया लेकिन गलत अकाउंट में, ठीक है, तो वो उससे हो जाता है। पर आप लोगों को बुक में उसको देखना है और समझना है ढंग से। अब इसके बाद में ये वाली जो चीज़ें हैं, ये वन से लेकर टेन तक जो हम लोगों ने इलेवन तक जो कुछ पॉइंट्स है वो मैं आप लोगों के लिए रीड कर देती हूँ। ये वो पॉइंट्स है जो आप लोगों को सदैव जीवन भर याद रखने जब भी आप अपना Rectification of Errors बना रहे हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आप लोगों को ध्यान रखनी जब आप लोग Rectification of Errors को सॉल्व कर रहे होंगे, एंट्रीज को समझ रहे होंगे, क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे होंगे, ठीक है। सबसे पहली चीज़ उसने बोली है If error involves posting of an individual transaction recorded in cash book, it affects है वो x affects नहीं है, it affects uh, the individual account which was to be posted, not cash और बैंक अकाउंट। अगर आपका जो एरर है, ठीक है, वो पोस्टिंग करते वक्त हुआ है, किसी ट्रांजैक्शन को पोस्ट करते वक्त आपने एरर कर दिया है कैश बुक में, ठीक है, कैश बुक में आपने कोई ट्रांजैक्शन जो था वो गलत पोस्ट कर दिया है, तो वो उस इंडिविजुअल अकाउंट को अफेक्ट करेगा, ना कि कैश और बैंक अकाउंट को, ठीक है। वो तो अपनी जगह सही जाएँगे, पर आपने जिस अकाउंट के साथ में गलती करी, जिस अकाउंट को छेड़ा है उसके साथ में गलती होगी, कैश और बैंक को आप लोग हाथ नहीं लगाओगे। If error involves posting of an individual transaction recorded in other subsidiary books, अगर ऐसा होता है कि आप लोगों ने एक जगह एंट्री कर दी, दूसरी जगह एंट्री करना भूल गए, तो it affects the individual personal account only and not that account in which a total of particular subsidiary book is posted. अब इस एग्जाम्पल समझते हैं तो ज़्यादा समझ में आएगा। जैसे कि आपने गुड्स बेचे थे एक्स को, अ, फॉर रुपीज़ टेन थाउजेंड और उसको कैसे पोस्ट कर दिया एक हज़ार, बेचे थे दस हज़ार में, गलत एंट्री कर दी, ठीक है, गलत टोटल लगा दिया, गलत एंट्री कर दी, गलत रिकॉर्ड कर दिया। It means that X account has been debited with rupees one thousand and sales account was not affected. जहां पर दो अकाउंट इन्वॉल्व हैं, एक तो बेचना और दूसरा जिसने उधार पे लेकर गया है। तो अगर ऐसी कोई एंट्री आती है जहां पर आपको दिखता है, ठीक है, कि आपकी पोस्टिंग दो लोगों में होगी, तो ऐसा समझा जाएगा कि जिसमें गड़बड़ी, जहां गड़बड़ी करी है उसी व्यक्ति के साथ में हम लोगों को गलती सही करना है, जो दूसरा व्यक्ति बचा हुआ, जैसे यहाँ पर उसने बोला है कि दस हज़ार के गुड्स एक्स को भेजे थे, लेकिन वो आपने एक हज़ार के उसमें लिखा हुआ है, तो आप लोगों ने क्या करा कि सेल बुक के अंदर तो वो सही एंट्री करी आपने कि आपने एक्स को बेचे हैं गुड्स टेन थाउजेंड पे, लेकिन जब आप एक्स के अकाउंट में डाल रहे थे, एक्स के लेजर में पोस्ट कर रहे थे, तो आपने टेन थाउजेंड की जगह वन थाउजेंड लिख दिया। कोई भी व्यक्ति का कॉल आ सकता है, तो ऐसी गलती हो सकती है। तो यहाँ पर आप लोगों को गलती कहाँ सुधारनी पड़ेगी, एक्स के अकाउंट के साथ में, ठीक है। It means that X has been debited with rupees one thousand and sales account was not affected. Sale account तो हम लोगों ने प्रॉपर टेन थाउजेंड से ही डेबिट क्रेडिट किया हुआ है। If error involves omission of posting, आप लोग कोई एंट्री करना भूल गए, मतलब पोस्ट करना भूल गए, एंट्री सॉरी एंट्री नहीं, पोस्ट करना भूल गए किसी ट्रांजैक्शन का जर्नल प्रॉपर में। आप पहले तो ये बताइए जर्नल प्रॉपर कौन सी बुक होती है, ठीक है, तो बताइएगा। जर्नल प्रॉपर वो बुक होती है जहाँ पर जो कोई, जहाँ कोई एंट्री नहीं होती, जो एंट्रीज भूल जाते हैं, जो हमारी ओपनिंग एंट्रीज होती हैं, वो वाली एंट्रीज हमारी जर्नल प्रॉपर के अंदर, या फिर जनरल जर्नल इसे बोलते हैं, उसके अंदर वो वाली, ये वाली बुक है। Assume that the transaction has not been posted to any of the account involved.
अगर आप किसी एंट्री को करना भूल गए हैं, पोस्ट करना भूल गए हैं किसी एंट्री को, तो ऐसा अजम्पशन लिया जाएगा क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त कि वो फिर कहीं भी नहीं लिखा है। जैसे कि एग्जाम्पल में आपने फर्नीचर खरीद खरीदा था उधारी पर दस हज़ार का, वो आपने पोस्ट ही नहीं किया, तो ऐसा अज्यूम किया जाएगा कि ट्रांजैक्शन किसी भी अकाउंट में पोस्ट नहीं हुआ है। अगर पोस्टिंग में एरर हुआ है, एंट्री तो आपने डाली होगी, एंट्री तो आपने खरीद करी ही होगी कि furniture account debit to X Y, जिससे भी हम लोगों ने फर्नीचर खरीदा है, लेकिन आप इसको पोस्ट करना भूल गए हो। उसने यहाँ बोला है कि अगर ओमिशन हो रहा है, ठीक है, अगर ओमिशन हो रहा है, ओमिशन ऑफ पोस्टिंग हो रहा है, तो ऐसा अजम्पशन लिया जाएगा कि फिर आपने किसी भी अकाउंट के अंदर उसको पोस्ट नहीं करा है। क्योंकि जब हमने फर्नीचर खरीदा, उधार पर खरीदा, तो दो अकाउंट इन्वॉल्व थे, एक तो फर्नीचर का खुद और दूसरा जिस व्यक्ति से हम हमारे क्रेडिटर का अकाउंट, ठीक है, एक्स भैया का। तो हमने ना तो एक्स के अकाउंट में एंट्री डाली हुई है, ना ही हमने फर्नीचर के अकाउंट में पोस्टिंग करी हुई है, ऐसा अजम्पशन लिया जाएगा। फोर्थ वाला है कि if error involves casting of subsidiary books, total में गड़बड़ी कर दी है, तो it affects only that account to which total of the particular subsidiary book is posted, it does not affect the individual personal account. अगर आपने टोटलिंग में कोई गलती करी है, जैसे कि यहाँ पे लिखा है purchase book was overcast by ten thousand, ये रुपीज है, rupees ten thousand, it means that there is excess debit of ten thousand in purchase account, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सिर्फ परचेज अकाउंट को सही करना है, जिससे परचेज करा था उसको कहीं भी छेड़ने नहीं जाना है, ठीक है। आपने टोटल में गलती कर दी है यहाँ पर, ओवरकास्ट का मतलब होता है ज़्यादा से कर दिया आपने, टेन थाउजेंड ज़्यादा लिख दिए, ठीक है, तो वो आपको यहाँ पे देखना रहेगा। अनलेस अदरवाइज स्टेटेड, अगर क्वेश्चन में कुछ भी नहीं बोला है, it is presume that errors are rectified before the preparation of financial statements. जब तक क्वेश्चन में कुछ भी आ, आपको बातचीत नहीं बोली हो, कुछ भी डायरेक्शंस नहीं बोले हो, तब तक यही माना जाएगा कि हमारे जो फाइनेंशियल स्टेट, हमारा जो रेक्टिफिकेशन हमारे जो एरर्स हो रहे हैं, हमारे जितने भी एरर्स हैं वो सारे के सारे हम लोगों ने पकड़ ली हैं, रेक्टिफाई कर दी हैं before preparation of financial statements, ठीक है, फाइनेंशियल Accounts को बनाने के पहले ही। क्योंकि अगर फाइनेंशियल अकाउंट बन जाते और फिर आप लोग एरर को रेक्टिफाई करते या पकड़ते कि यार यहाँ एरर हो गया था, तो फिर पिक्चर अपना सीन जो है वो बदल लेती है, ठीक है। वो बताती हूँ मैं इसके बाद में ऐसा क्यों बोल रहे हैं। If error is committed in the books of original entry, books of original entry कौन है हमारी, बुक्स ऑफ ओरिजिनल एंट्री कौन है हमारी, ठीक है, जो भी है आपको पता है, आप लोगों को कमेंट करके बताना है कि बुक्स ऑफ ओरिजिनल एंट्री के अंदर अगर आपने कमिट किया है अपना error, assume that all postings have been done accordingly. अगर आपने ओरिजिनल एंट्री के अंदर ही गड़बड़ी कर दी है, जर्नल के अंदर ही अगर आपने गड़बड़ एंट्री डाल दी है, तो फिर आपको ये अजम्पशन लेना है कि आपने उसी के हिसाब से बाकी की पोस्टिंग भी करी होगी। जैसे कि goods sold on credit to X for rupees ten thousand recorded as one thousand rupees. दस हज़ार में कोई माल बेचा था लेकिन एंट्री कर दी एक हज़ार से, तो ये माना जाएगा कि एक्स अकाउंट और सेल्स अकाउंट जो है वो एक हज़ार से ही डेबिट और क्रेडिट किए गए होंगे। अगर हमने जर्नल के अंदर ही कोई गड़बड़ी कर दी है तो पोस्टिंग भी जर्नल के हिसाब से ही करी होगी, तो फिर उसका रेक्टिफिकेशन अलग तरीके से होता है। Seven, if error is committed in posting, हमने पोस्टिंग करने में कोई एरर कर दिया, assume that recording in subsidiary book has been done correctly. तो ये, ये ध्यान में रखना है कि हमने एंट्री तो सही डाली थी लेकिन उसको पोस्ट गलत कर दिया है। एग्जाम्पल, गुड्स हम लोगों ने भेजे, बेचे थे एक्स को एक रुपीज़, एक second, for rupees ten thousand posted as rupees one thousand. It means that credit sales is correctly uh, recorded in the sales book, but uh, posting of X account has been debited with one thousand rupees. ठीक है, हाँ वही वाली चीज़ें जो हम लोग अभी थोड़ी देर पहले पढ़ के आए हैं कि अगर हम लोगों ने दो अकाउंट को डाला है तो जो जिस अकाउंट के साथ में गड़बड़ी करी सिर्फ उसी अकाउंट को हाथ लगाना, दूसरे अकाउंट को हम लोगों को देखना नहीं है। If the error involves posting to a wrong account, आपने किसी गलत अकाउंट में ही उसको पोस्ट कर दिया, ठीक है, राम का श्याम में कर दिया, असेट का परचेस का सेल में कर दिया, तो आप लोगों को क्या करना है, ऐसा अगर लिखा हो कि अमाउंट भी स्टेट नहीं किया है और ना ही साइड बताइए कि साइड का अमाउंट है वो डेबिट हो रहा है या क्रेडिट हो रहा है, तो आप लोगों को क्या देना है कि जो पोस्टिंग हुई है वो सही तरीके से हुई है, सही साइट पर हुई है और सही अकाउंट पर हुई है। ठीक है, if error involves posting with wrong account, आपने गलत अमाउंट के साथ में आपने पोस्टिंग कर दी है। If the error involves posting with wrong amount without stating side और अकाउंट, अगर आपको ना तो अकाउंट पता है ना तो साइड पता है, लेकिन आपने एरर कर दिया है पोस्ट करते वक्त गलत अमाउंट के साथ में, तो आप लोगों को क्या अजम्पशन लेना है कि जो पोस्टिंग हुई है वो सही अकाउंट में हुई है और सही साइड पर हुई है। ठीक है, सही अकाउंट में हुई है और सही साइट पर हुई है, भले ही अमाउंट गलत लिखा हो आपने, लेकिन आपने जो पोस्टिंग करी है वो सही साइट पर करी है और सही अकाउंट में करी है, सॉरी सही साइट पर करी है और सही अकाउंट में करी है। ठीक है, टेंथ वाला है if the error involves posting on wrong side, अब गलत साइड पे कर दी है, आपको ना तो अमाउंट पता है ना तो अकाउंट पता है, तो ये अजम्पशन लिया जाएगा कि वो सही अकाउंट में करी गई है और सही अमाउंट से करी गई है। जब साइड गलत होगी तो हमारे अकाउंट और अमाउंट सही होंगे, जब हमारा अमाउंट गलत होगा तो हमारी साइड और अकाउंट सही होंगे, लेकिन जब हमारा अकाउंट गलत होगा तो हमारी अमाउंट और साइड सही होंगे। ठीक है, ये बात समझ में आ रही है ना आप लोगों को? ये थोड़े से आठ नौ दस वाला जो पॉइंट है वो कंफ्यूजन है, पर पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा और जब सॉल्व करोगे तो और भी समझ में आ जाएगा।
इलेवेंथ वाला जो होता है one sided errors are rectified through suspense account, जो एक साइडेड हो, ए वन साइडेड, ठीक है, एक तरफा जो एरर्स होते हैं उनकी कीमत हमें सस्पेंस अकाउंट बताता है, ठीक है। बेसिकली Accounting लैंग्वेज में वन साइडेड एरर्स जो होते हैं वो किस, वो सस्पेंस अकाउंट के थ्रू सॉल्व किए जाते हैं या उन्हें रेक्टिफाई सस्पेंस अकाउंट के थ्रू किए जाता है। अब जो बात आती है आप लोगों की, वो ये बात आती है जो मैं आप लोगों को बताने वाली थी। सबसे पहली चीज़, हम लोगों को एरर्स कब कब पता चल सकते हैं। सबसे पहले तो या तो हम बिफोर ट्रायल बैलेंस एरर पता कर सकते हैं, ठीक है, ट्रायल बैलेंस बनाने से पहले ही हमें एरर पता चल गया, या फिर आफ्टर ट्रायल बैलेंस हमें पता चलेंगे, ठीक है। बिफोर ट्रायल बैलेंस अगर पता चल गया तो आप उसको सही कर दीजिए। अगर आपने सपोज मान लो सेल का अमाउंट गलत लिख दिया है, अ, किसी को ज़्यादा कर दिया, किसी को कम कर दिया, तो जो आप लोगों ने गलत गलती करी उसको वहीं के वहीं सुधार दो। लेकिन अगर ट्रायल बैलेंस के बाद पता चलता है, आपने ट्रायल बैलेंस बना दिया लेकिन after trial balance but before final account, ठीक है, बिफोर फाइनल Accounts, तो आप लोग अपने एरर्स को किसके थ्रू, अ, रेक्टिफाई करते हैं, सस्पेंस अकाउंट खोलकर। हम और एक और होता है, एक होता है फिर आफ्टर फाइनल Accounts, तो वो आप लोगों को सिलेबस में नहीं है, वो आप लोगों को देखने को मिलेगा आपके सीए फाउंडेशन के एग्जाम्स में, ठीक है। आफ्टर फाइनल अकाउंट क्या होता है, तीन तरीके से एरर पता चलते हैं, before trial balance, after trial balance but before final accounts, और एक होता है आफ्टर फाइनल Accounts. अब अगर बिफोर ट्रायल बैलेंस एरर हुआ है आपका, तो आप एज इट इज एंट्री को सही कर दीजिए, आपका अमाउंट सही आ जाएगा। लेकिन अगर ट्रायल बैलेंस के बाद में एरर पता चला है, आपने बैलेंस बना दिया, अब ट्रायल बैलेंस में एरर आ रहा है कि यार साइट तो मैच ही नहीं कर रही है, ठीक है, तो फिर आप लोगों का जो अकाउंट है, ठीक है, जो अमाउंट है वो किससे रेक्टिफाई किया जाता है, सस्पेंस अकाउंट को ओपन करवा के। ये जो व्यक्ति है ना जीवन में सस्पेंस अकाउंट, ये सस्पेंस अकाउंट को ओपन करते हैं और उससे करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर ऐसा बोला हो कि आपकी जो, अ, सेल परचेस बुक है, परचेस बुक ले लेते हैं अपन, परचेस बुक जो है under cast by rupees one thousand rupees. अब यहाँ पर साइट वाइड हमें अमाउंट वमाउंट कुछ पता नहीं है अभी कौ-, कौन सी साइट का बोल रहा है वो, तो अगर जो परचेस का नेचर है उसको फॉलो करेंगे। परचेस करना मतलब क्या होने वाला है, खर्चा होने वाला है, परचेस करूंगी तो डेबिट ही होगा, ठीक है। तो उसने क्या बोला है कि अंडर कास्ट हुआ है, इस बात को याद रखें, अंडर कास्ट, ठीक है। अंडर कास्ट होने का मतलब होता है कम कर दिया है, परचेज हम लोगों ने एक हज़ार से कम कर दी है, तो हमें परचेज बढ़ानी पड़ेगी।
अब ये हमें मालूम चल रहा है after trial balance, suspense account बता रही हूँ मैं आप लोगों को। तो आप लोग इसकी एंट्री कैसे डालेंगे कि आपने जो परचेज अकाउंट को कम करा है, कम से डेबिट करा है ना, तो ज़्यादा से कर दो जितने से जितने से कम करा है। तो परचेज अकाउंट को आप लोग डेबिट कर देंगे। चल जा माता सरस्वती दया करो। हम्म, वन थाउजेंड टू किससे, अब क्या बताएं, अब अपोजिट अकाउंट क्या बताएंगे हम लोग, तो यहाँ पर आप लिख देंगे टू सस्पेंस अकाउंट, ये एंट्री ऐसी हो जाएगी। तो ये आपका जो परचेज अकाउंट का जो रेक्टिफिकेशन है वो सही तरीके से हो जाएगा। अंडर कास्ट का मतलब होता है कम करना, ओवर कास्ट का मतलब होता है ज़्यादा कर देना। अगर यहाँ पर ओवर कास्ट होता तो एंट्री हो जाती आप लोगों की, अगर ओवर कास्ट लिखा होता, ओवर कास्ट के केस में आप लोगों के साथ में सीन जो होता वो कुछ इस तरीके से होता कि आपकी एंट्री आ जाती suspense account debit to purchase. ठीक है, अब परचेस को क्रेडिट क्यों करा है मैंने, क्योंकि मैंने परचेस को एक हज़ार से ज़्यादा बताया था। ओवरकास्ट करना मतलब होता है ज़्यादा दिखा देना। मैंने दस हज़ार की परचेस करी और मैंने ग्यारह हज़ार लिख दिया तो एक हज़ार ज़्यादा कर दिया ना, तो जो सही एंट्री होती है उसके हिसाब से मैं एंट्री को रिवर्स कर दूंगी। अब ये समझ में आ गया ना सस्पेंस अकाउंट कब आता है। सस्पेंस अकाउंट जो होता है वो हमेशा बैलेंस करना चाहिए, ठीक है, उसका बैलेंस नहीं बचना चाहिए। अगर सस्पेंस अकाउंट, जैसे यहाँ पर अंडरकास्ट ओवरकास्ट जैसे बहुत सारे क्वेश्चंस आएंगे जहाँ पर सस्पेंस अकाउंट ओपन होगा, तो सस्पेंस अकाउंट का जो बैलेंस होता है उसका भी ऐसा एक अकाउंट बनाओगे आप लोग आगे चलकर, सस्पेंस अकाउंट जैसा लेजर अकाउंट बनाते हैं ना अपन टी शेप अकाउंटिंग में, तो ये सारी जगह के जो उसके बैलेंसेज है वो मैच करना चाहिए और ऑटोमेटिक अपने आप को वो क्लोज कर देना चाहिए, ठीक है। इन केस अगर आपका सस्पेंस अकाउंट टैली नहीं करता है, अगर वो टैली नहीं करता है तो ये मान लिया जाता है कि अभी भी हमारी बुक्स ऑफ अकाउंट में ऐसे कुछ एरर्स हैं जिसको हम लोग पकड़ नहीं पाए हैं, ठीक है। ऐसे बहुत से क्वेश्चंस में होगा जहाँ पे आपका सस्पेंस अकाउंट टैली नहीं करेगा, बैलेंस बच रहा होगा डेबिट साइड पे क्रेडिट साइड पे, तो वहाँ पे आपको क्या समझ लेना है कि अभी भी कुछ एरर्स हैं जो सम, आ, बताए नहीं हैं। और ये मत सोचने लग जाना कि हमने क्वेश्चन गलत कर दिया, वो बुक वाले क्वेश्चन बनाकर ही ऐसा देंगे कि आपके सस्पेंस अकाउंट का बैलेंस बचे, ठीक है। तो ये माना जाता है कि सस्पेंस अकाउंट का जो बैलेंस जो बच रहा है हमारे पास में वो जो है अभी भी कुछ एरर्स हैं जिनको रेक्टिफाई करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो वो क्वेश्चन की गलती है, फिर हमारी गलती नहीं है। ये हो गया। अब ये बात समझा दी हम लोगों ने। अब इसके बाद में अगर हम लोगों को आफ्टर फाइनल Accounts पता चलता, मतलब नए साल में, ठीक है, बेसिकली बिफोर ट्रायल बैलेंस का मतलब क्या होता है, आफ्टर ट्रायल बैलेंस का मतलब क्या होता है, और बिफोर फाइनल Accounts का मतलब कि फाइनल Accounts कब बनते हैं, मंथ एंड ईयर एंड के ऊपर, ठीक है। आपका साल जब खत्म हो जाता है तब आप लोग आपके फाइनल Accounts को प्रिपेयर करवाते हैं। तो क्या हो जाता है कि जब आपने साल ख़त्म होने पे जब आप बनाते हैं तो आप लोग सस्पेंस अकाउंट से एंट्री कर देते हैं, लेकिन अगर साल खत्म हो गया, नया साल प्रवेश हो गया, न्यू ईयर लग गया, हैप्पी न्यू ईयर हो गया, सारी चीज़ें हो गई, तब आप लोग क्या करते हैं, सस्पेंस अकाउंट की जगह उस व्यक्ति को डाल देते हैं, चुपके से जाकर ऐसा बोल देते हैं कि आप आ जाओ P and L adjustment account के अंदर। अगर, अगर आप लोगों ने नए साल में प्रवेश करने के बाद में आपको समझ में आया कि हमने हमारे लास्ट ईयर में कोई गड़बड़ी करी थी या कोई एरर करे थे, तो नए साल में जब आप उन एरर्स को समझते हैं, सही करते हैं, सॉरी, तो आप लोग उस वक्त सस्पेंस अकाउंट के साथ में एंट्री नहीं करेंगे, ठीक है, सस्पेंस अकाउंट के साथ में एंट्री नहीं करेंगे। तब आप लोग किस चीज़ को फॉलो करेंगे, इस व्यक्ति को। जहां पर सस्पेंस अकाउंट लिखा हुआ था वहां पर आपको profit and loss adjustment account को लेकर जाना है। अब आप लोग बोलेंगे मैम ये अकाउंट क्यों और ये अकाउंट होता क्या है? Profit and loss adjustment account जो होता है वो आपके प्रॉफिट्स के एडजस्टमेंट को बताता है। होगा क्या कि जब आप लोग पी एन ट्रेडिंग और पी एंड एल बना लोगे तो उससे आपका प्रॉफिट शो करेगा, ठीक है। एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं। अगर हम लोगों ने यहाँ पे लिखते हैं, अगर हमारी जो परचेज है, ठीक है, परचेज ट्रेडिंग अकाउंट का पार्ट होती है हमारे लिए, परचेज जो थी वो हम लोगों ने टेन थाउजेंड, एक हज़ार रुपये से बढ़ा दी थी, ठीक है। बेसिकली जो भी परचेज रही होगी उसको हमने एक हज़ार से बढ़ा दिया। अब जब मेरी परचेज बढ़ गई होगी, ठीक है, तो मेरा ग्रॉस प्रॉफिट कम आया होगा, क्योंकि परचेज मेरे लिए एक्सपेंस है ना, मेरे एक्सपेंस बढ़े होंगे तो मेरा प्रॉफिट कम हुआ होगा। अब प्रॉफिट कम हुआ होगा तो मेरा नेट प्रॉफिट भी कम हुआ होगा। नेट प्रॉफिट के बाद में बैलेंस शीट मैच हो गई होगी, सब हो गया होगा। लेकिन इस वजह से क्या इफेक्ट आया कि मेरे परचेस का गलत बढ़ जाने की वजह से मेरे प्रॉफिट के ऊपर इम्पैक्ट गलत आ रहा है। मेरा एक हज़ार से जो प्रॉफिट है वो कम शो हो रहा है। तो उस चीज़ को एडजस्टमेंट अगर आप नए साल में न्यू ईयर, ठीक है, आफ्टर फाइनल Accounts अगर बनाते हैं, नए साल में आप इस रेक्टिफिकेशन को करते हैं, इस एरर को रेक्टिफाई करते हैं, तो आप लोगों को इस अकाउंट से उसको रेक्टिफाई करना है, profit and loss adjustment account, क्योंकि वो प्रॉफिट को एडजस्ट करवा रहा होता है उस वक्त, ठीक है। बिफोर फाइनल Accounts तो क्या होगा कि आप ट्रायल को बैलेंस कर रहे हैं तो ट्रायल में आप सस्पेंस अकाउंट डाल देंगे, लेकिन अगर आपने ट्रायल बना दिया, फाइनल अकाउंट बना दिए, फिर जाकर बत्ती जली कि ओ शिट हमने तो गलती कर दी थी यहाँ पर, तो फिर आप लोग क्या करेंगे, आप लोग P and L adjustment account के साथ में एंट्री करेंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर मान लीजिए हमारा परचेज बढ़ गई, ठीक है, तो दो, दो एंट्रीज बता देते हैं आप लोगों को दोनों सेम में, एक बिफोर फाइनल Accounts पे और एक है आफ्टर फाइनल Accounts पे।
ठीक है, बिफोर फाइनल Accounts में आप लोग क्या करेंगे कि अगर आपकी परचेज बढ़ा दी हम लोगों ने 1000 से, तो हमें क्या करना पड़ेगा, परचेज को कम। अब जनरली हमारे परचेज का नेचर होता है डेबिट जब बढ़ती है, लेकिन कम करना है तो मैं क्या कर दूंगी उसे क्रेडिट टू परचेज, कितने से, वन ह-, वन थाउजेंड से, ठीक है, 1000 से बढ़ाई थी। और इसके अपोजिट अमाउंट क्या जाएगा, अब ये बिफोर फाइनल अकाउंट है तो मुझे पता है जब भी फाइनल अकाउंट के पहले और आफ्टर ट्रायल मुझे कोई रेक्टिफिकेशन, मुझे एरर मिलता है तो मैं उसे रेक्टिफाई किस व्यक्ति के साथ कर देती हूँ, वो कर देती हूँ मैं सस्पेंस अकाउंट के साथ में। ठीक है, ये आपका यहाँ पर एरर कंप्लीट हो जाएगा, आपकी एंट्री सही हो जाएगी और आपका जो बुक्स ऑफ अकाउंट है वो टैली कर जाएंगे। लेकिन अगर आपको आफ्टर फाइनल अकाउंट फाइनल पता चलता है, मतलब ये मान लीजिए कि आपने हैप्पी न्यू ईयर के अंदर एंट्री पता करी कि शिट हमने लास्ट में जो ईयर था उसमें गलती करी थी, तो आप लोग एंट्री कैसे डालेंगे, यहाँ पर सेम सारी बात होगी कि परचेज जो है वो तो कम होनी ही है, टू परचेज आ जाएगा आप लोगों के पास में, टू परचेज अकाउंट। बस होगा क्या, सस्पेंस की जगह आप लोगों को लिखना है profit and loss adjustment account. हालांकि ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो हिस्सा है वो बुक के अंदर शो नहीं किया हुआ है, लेकिन थ्योरी बेसिस पे जनरल नॉ-, जर-, जनरल नॉलेज, सामान्य ज्ञान की वजह से मैं आप लोगों को ये बता रही हूँ। कभी थ्योरी में क्वेश्चन आ जाए कि अगर हम लोगों को Rectification of Error जो है वो पता चला है after final account, after final account पता चला है मतलब आपको नए साल में मालूम चला है, ठीक है, ऐसा नहीं कि 31 मार्च को बताया और 31 मार्च को सुबह हम लोगों ने बैलेंस शीट और ये सब बना दी और अब शाम को मालूम चल रहा है कि शिट एरर हो गया था, ऐसा नहीं होता है। ऐसा बोलते हैं कि 31 मार्च तक अकाउंट बना दिए जाते हैं, लेकिन वो अकाउंट बनते बनते अप्रैल में हो जाता है, ठीक है, फाइनल Accounts भी। तो आपको आपके न्यू अकाउंटिंग ईयर में जब एरर पता चलते हैं तो आप लोग उन एरर को, अ, पी एंड एल एडजस्टमेंट से रेक्टिफाई करते हैं। अब इसका रीज़न भी बता दिया है क्यों, क्योंकि फाइनल अकाउंट बनने के बाद में जो इम्पैक्ट है वो मेरे प्रॉफिट पर दिखता है, ठीक है। बिफोर फाइनल अकाउंट तो मैं ऑलरेडी सारा कुछ सस्पेंस के थ्रू क्लियर करके आ रही होती हूँ, तो मेरे प्रॉफिट के ऊपर कोई भी गड़बड़ी नहीं होती, सब, सब कुछ नॉर्मल होता है। लेकिन जब मेरा फाइनल अकाउंट बन गया तो वो जो गलती हुई है वो मेरे फाइनल अकाउंट में होने की वजह से मेरे प्रॉफिट को गलत बता रही होगी, ठीक है। तो प्रॉफिट के इम्पैक्ट को सही करने के लिए मैं पी एंड एल एडजस्टमेंट को ओपन करती हूँ। जैसा कि मैंने यहाँ पर अपने ट्रायल बैलेंस के रेक्टिफिकेशन को सही करने के लिए सस्पेंस अकाउंट को ओपन किया था। ये दोनों ही अकाउंट अपने आप में ख़त्म हो जाते हैं, ठीक है, बैलेंस कर जाते हैं। क्वेश्चन ऐसा बनकर आता है कि इनके अमाउंट्स ऐसे होते हैं कि डेबिट और क्रेडिट हमेशा इक्वल होते हैं, और अगर नहीं हो तो क्या समझा जाएगा, अभी भी कुछ एरर ऐसे हैं जो कि रेक्टिफाई नहीं हुए हैं, ठीक है।
आप लोगों का यहाँ पर ये सारा पार्ट तो खत्म हो गया। अब बात आती है कि Rectification of Error को सॉल्व कैसे किया जाता है। सबसे पहली चीज़ आप लोगों को तीन स्टेप फॉलो करनी है और उन तीन स्टेप से आप लोगों को Rectification of Error ऐसे हो जाएगा। सबसे पहली स्टेप, जो भी क्वेश्चन में आपको बोला है, ठीक है, जो भी लाइन बोली है, जो भी एरर बोला है, उसकी वही एंट्री करो। सबसे पहले आप लोगों को करनी है रॉन्ग एंट्री। रॉन्ग एंट्री इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि चैप्टर के अंदर हर जगह आपको रॉन्ग, रॉन्ग एंट्री ही करवाई हुई है, ठीक है, रॉन्ग एंट्री ही करी हुई, वो जो स्टेटमेंट बोला वो रॉन्ग एंट्री का ही है। फिर आपको करनी रहेगी सही एंट्री। आप लोग ड्राफ्ट कीजिए उसकी करेक्ट एंट्री क्या हो सकती थी, ठीक है। उसके बाद में रॉन्ग और करेक्ट को देखकर आप लोग जो हैं उसकी बना देंगे रेक्टिफाई एंट्री। इन तीन एंट्रीज को जब आप बनाएंगे, क्वेश्चन कैसा भी हो आपका, टू साइडेड एरर जब भी आता है, जब भी दो तरीके के एरर आएंगे, तब आपको ये वाली एंट्रीज को फॉलो करना है। वन साइडेड में तो आप लोग सस्पेंस को ओपन कर देंगे, और अगर सस्पेंस अकाउंट ओपन नहीं भी होता है तो एक ऐसा स्टेटमेंट नोट लिख कर आ जाते हैं, ठीक है, कि अगर जैसे यहाँ पर बिफोर ट्रायल बैलेंस मालूम चल जाता कि मेरी जो परचेज अकाउंट है वो मैंने वन थाउजेंड से बढ़ा दिए हैं, तो वहाँ पर आप ऐसा नोट लिख कर आएंगे कि purchase account has to be credited with rupees one thousand, बस ऐसा लिख कर आ जाओगे, ठीक है। अगर आफ्टर ट्रायल बैलेंस मालूम चलेगा तो ऐसी एंट्री डाल के आना, बिफोर ट्रायल बैलेंस मालूम चलेगा तो नोट लिख कर आना, कुछ भी कर कर मत आना। लेकिन अगर टू साइडेड एरर्स होते हैं, जब दोनों ही तरफ से गलतियां हो जाती हैं, तो आप लोगों को ये वाला फॉर्मूला यूज़ करना है। रॉन्ग एंट्री ड्राफ्ट करो जो क्वेश्चन में बोली है, उसके बाद में सही एंट्री क्या होनी चाहिए थी वो आप लोगों को ड्राफ्ट करनी है, और फिर आपको ड्राफ्ट करनी है रेक्टिफिकेशन एंट्री। मैं एक क्वेश्चन आप लोगों को बता देती हूँ करके, उससे आप लोगों को सही हो जाएगा, ईजी हो, ईजी हो जाएगा एकदम, और आप लोगों का रेक्टिफिकेशन हो जाएगा ख़त्म। मैं इसके कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो टेलीग्राम पर पोस्ट करवा दूंगी, वहां जाकर आप लोग सॉल्व कर लीजिए। मैं भी अगर कोई प्रॉब्लम आएगी तो वहां पर आप लोग पूछ सकते हैं कि दीदी यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है, इसको कैसे करेंगे। मैं हमेशा आपकी सेवा में हाजिर हूँ, तत्पर हूँ, twenty four by seven, three sixty five days, ठीक है। तो मैं आप लोगों को एक क्वेश्चन सॉल्व करवा देती हूँ जिससे कि आपको समझ में आ जाएगा कि हम लोग कैसे इसको सॉल्व करने वाले हैं। पर ये याद रखो, wrong entry, correct entry, rectify entry, suspense account कब ओपन होगा कब नहीं होगा। अगर क्वेश्चन में बोला है तो ही सस्पेंस अकाउंट ओपन होगा, अदरवाइज सस्पेंस अकाउंट नहीं ओपन होने वाला है, ठीक है। क्वेश्चन वाला आपको आगे से हाथ जोड़कर विनम्र निवेदन करेगा कि प्रिय जनतागण, प्लीज़ सस्पेंस अकाउंट को ओपन कर दीजिए। अगर ऐसा नहीं बोलेगा तो बिल्कुल मत करना, गलती हो जाएगी आप लोगों से, ठीक है।
तो मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लिख कर आती हूँ, लिखती हूँ आप लोगों के लिए, आ, तो फिर हम सॉल्व करते हैं उसको। ओके, तो ये आप लोगों के पास में क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं हम लोग, एक सस्पेंस अकाउंट वाला और एक नॉर्मल एंट्रीज कैसे करने वाले हैं हम लोग। यहाँ पर आपके पास में क्वेश्चन है जिसमें उसने आपको बोला है कि आप लोगों ने क्रेडिट सेल जो है, उधार की जो सेल, उधार में आपने किसी को सामान बेचा था वो सत्रह सौ रुपये आप लोगों ने सेवन वन डबल ज़ीरो के हिसाब से आप आपने वहाँ पे पोस्ट कर दिए हैं, ठीक है। ये वाला कौन सा एरर होगा, आपने गलत एंट्री, एंट्री गलत नहीं करी, अमाउंट गलत पोस्ट कर दिया, मतलब error of commission है यहाँ पर, ठीक है। तो मुझे इसको अगर रेक्टिफाई करना है तो मैं एक चीज़ सोचूंगी कि मैंने एंट्री तो सही डाली है, हम लोगों ने अभी वो स्टेप्स पढ़ी थी, तो यहाँ पर मुझे कुछ भी बताया नहीं, मतलब मैंने एंट्री तो सही करी है, बस अमाउंट गलत डाल दी है। तो अब मुझे उस एंट्री को क्या करना पड़ जाएगा, रिवर्स। क्यों रिवर्स करूँगी, क्योंकि मैंने सत्रह सौ की जगह सेवन वन डबल ज़ीरो लिख दिया है, मतलब ज़्यादा से कर दी है, तो मुझे कम करना पड़ेगा, तो रिवर्स इफेक्ट दे दूंगी तो उससे एंट्री सही हो जाएगी। अब मैंने करेक्ट एंट्री करने के हिसाब से क्या सोचा होगा कि अगर मैंने किसी को उधार पर माल बेचा है तो मेरे लिए एंट्री क्या होनी चाहिए गाइज, राम अकाउंट को हम डेबिट कर देंगे और वहीं पर हमारे सेल्स को लिख देंगे, ये मेरी करेक्ट एंट्री होगी, ठीक है। ऐसा किया होगा मैंने, लेकिन क्योंकि अब जो गलती मैंने कर दी है उसके हिसाब से मुझे क्या करना पड़ेगा, मैंने जो कर, मेरी करेक्ट एंट्री क्या होनी चाहिए थी कि राम अकाउंट को डेबिट करना था मैंने टू सेल, ठीक है, राम अकाउंट को डेबिट करना था टू सेल, कितने से, सत्रह सौ से। लेकिन अब क्योंकि हमारे पास में शायद फ़ोन कॉल चल रहा होगा तो मैंने सत्रह सौ की जगह क्या कर दिया उसको, मैंने ऐसे करके सेवन वन डबल ज़ीरो यहाँ भी और यहाँ भी सेवन वन डबल ज़ीरो कर दिया, तो ये गलती हो गई। अब राम भी ज़्यादा से डेबिट हुआ है और सेल भी ज़्यादा से क्रेडिट हो गई है, तो हम लोग इसको क्या करते हैं, ऐसी एंट्रीज जब हम लोग पता करते हैं तो ऐसी एंट्रीज में क्या होता है कि आप इसके नेचर को रिवर्स कर दीजिए। सेल ज़्यादा से क्रेडिट हो गई है तो उसको डेबिट कर दो, तो इसकी जो करेक्ट एंट्री, रेक्टिफाई एंट्री जो होती है, मतलब रेक्टिफिकेशन जो एंट्री का हो जाएगा वो इस कदर हो जाएगा यहाँ पे कि सेल्स अकाउंट को आप लोग कर देंगे डेबिट टू राम, कितने से, पाँच हज़ार चार सौ रुपये से। अब बोलोगे दीदी ये अमाउंट कहाँ से लाए, तो सेवन वन डबल ज़ीरो में से जब one seven double zero minus करोगे तो आपके पास में पाँच हज़ार चार सौ रुपये ही आएंगे, जिस अमाउंट से आपने एंट्री को ज़्यादा बता दिया था, ठीक है। तो यहाँ पर वो वाली एंट्री ऐसे हो जाएगी। अब दूसरी एंट्री में आप लोगों को उसने बोला है कि क्रेडिट सेल ऑफ रुपीज सत्रह सौ to Mohan, to Mohan was recorded as sales to Krishan.
हम लोगों ने सेल को तो सही डाला लेकिन अकाउंट गलत कर दिए। यहाँ पर भी एरर ऑफ कमीशन है, प्रिंसिपल गलत, गलत नहीं हुआ है, यहाँ पर आप लोगों ने अकाउंट गलत कर दिए, राम का श्याम में, श्याम का राम में लिख दिया, ठीक है। तो सेल तो सही चल रही है, आप इसमें भी करते हैं, समझते हैं इसमें कैसे होगा। इसको रफ कर देते हैं अगर हम ऐसे करके, हमारी जो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन एंट्री क्या चली हुई है कि credit sale of rupees one seven double zero to Mohan was recorded as sales to Krishna. तो मैंने क्या करा, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन वाली एंट्री जो हुई वो मेरी क्या हुई, ये हुई। कृष्ण अकाउंट को मैंने कर दिया डेबिट टू सेल सत्रह सौ रुपये से, ठीक है, ये अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हुई, लेकिन मेरे हिसाब से ये मेरी है रॉन्ग एंट्री, ये है मेरी करेक्ट एंट्री। करेक्ट एंट्री क्या होना चाहिए था कि मुझे करना था मोहन को डेबिट, हाँ मोहन को करना था डेबिट टू सेल, कितने से, सत्रह सौ रुपये से। अब यहाँ पर अगर आपको दिख रहा होगा तो सिर्फ आपके डेटर में गलती हुई है, मतलब इंडिविजुअल इफेक्ट गया है। सेल तो हमारा सही डला है, सेल तो सही तरीके से दोनों ही क्वेश्चन के अंदर दोनों ही हमारे उसमें सेल सही जा रही है, सत्रह सौ रुपये से उसको क्रेडिट करना था वही हो रही है। तो यहाँ पर क्या करेंगे आप कि आपने जो कृष्णा भैया को फालतू में डेबिट कर दिया था आप उनको जो है क्रेडिट कर दोगे, ठीक है। तो टू कृष्णा आ जाएगा यहाँ पे, कृष्ण सॉरी कृष्ण भैया को आप यहाँ पर कर देंगे सत्रह सौ से क्रेडिट, और किसको कर देंगे डेबिट, जिसको आपको असली में भी करना है, ठीक है, मोहन भैया को, मोहन को कर देंगे डेबिट सत्रह सौ से। ये आपका यहाँ पर ये वाली एंट्री जो है वो ऐसे करके रेक्टिफाई एंट्री आप लोगों की बन जाएगी। हम लोगों ने करी रॉन्ग एंट्री जो क्वेश्चन में बोली थी, करेक्ट एंट्री करी और फिर उन दोनों के नेट इफेक्ट को देकर हम लोगों ने कर दी रेक्टिफाई एंट्री, ठीक है। और यहाँ पर नरेशन लिख दोगे बीइंग एंट्री रेक्टिफाइड, ठीक है। नरेशन आप लोगों को हर जगह यही लिखना है, और बहुत ही वक्त हो अगर आपके पास में सब्जेक्टिव एग्जाम अगर होती है तो फिर पूरा लिख कर आना कि being rectification of Krishan done correctly, ठीक है, हमने उसको सही कर दिया, या फिर बीइंग एंट्री रेक्टिफाइड भी लिख कर आओगे तो पूरे नंबर आप लोगों को मिल जाएंगे। अब आप लोगों के पास में है लास्ट वाला पॉइंट। लास्ट वाले पॉइंट में आप लोगों से क्या बोला है कि क्रेडिट सेल टू रुपीज सत्रह सौ to Asha was recorded as sales to Anshul as rupees seven one double zero. ये वाला पॉइंट जो है वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर अमाउंट भी गलत है और अकाउंट भी गलत है, ठीक है। पर हम लोग ये अज्यूम करेंगे कि साइड हमारी सही चल रही है। तो वापस से आ जाते हैं अपने क्वेश्चन के ऊपर और हम लोग डाल देते हैं, उसमें क्या है अभी कर देते हैं क्वेश्चन, अभी हो जाएगा ये वाला, ठीक है। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन एंट्री क्या हो गई है guys, credit sale of rupees सत्रह सौ to Asha was recorded as sales to Anshul as rupees seven one double zero. मतलब मैंने अंशुल को डेबिट कर दिया टू सेल करके, और कितने से कर दिया, सेवन वन डबल ज़ीरो, ठीक है। ये मेरी हो गई रॉन्ग एंट्री जो कि मेरे क्वेश्चन में मुझे बोली है। दूसरी एंट्री जो मैं करने वाली हूँ वो करने वाली हूँ करेक्ट एंट्री, और वो क्या होने वाली है मेरी, आशा को डेबिट करना है मैंने, हाँ आशा को डेबिट करना है सत्रह सौ से टू सेल्स सत्रह सौ, ये मेरी करेक्ट एंट्री है। अब मैं रेक्टिफाई एंट्री कैसे बनाऊंगी इससे, ये देखिए आर्ट अपने में बचपन से ही है, ठीक है। रेक्टिफाइंग एंट्री क्या होगी कि यहाँ पर पहली बात समझिए, घपला आप लोगों के पास में पाँच हज़ार चार सौ का नहीं, थोड़ा थोड़ा आगे पीछे होगा, समझते हैं इस बात को। देखिए आप लोगों की जो सेल होनी चाहिए थी वो कितने की आनी चाहिए थी, सत्रह सौ रुपये की, लेकिन आप लोगों ने सेल कितने की कर दी है गाइज यहाँ पर one seven double zero, sorry seven one double zero की, ठीक है। सत्रह सौ की सेल करनी थी पर आप लोगों ने सेवन वन डबल ज़ीरो की कर दी, और वो भी गलत व्यक्ति के साथ में। तो जिसको आप लोगों ने फालतू में डेबिट करा है उसको पहले कर दो क्रेडिट, ठीक है। अंशुल भैया को हम लोग कर देते हैं क्रेडिट टू अंशुल। अब क्योंकि मेरी सेल भी बढ़ी हुई है, मुझे सेल तो करनी थी इतने की, लेकिन मेरी सेल भी फालतू ज़्यादा की कर दी है, तो सेल को रिवर्स इफेक्ट दूंगी मैं, क्योंकि मुझे सेल तो सत्रह सौ की बतानी थी लेकिन मैंने सेवन वन डबल ज़ीरो की बता दी। तो अब उसको सही करने के लिए इसको मैंने ओवरकास्ट हो गई, तो अंडरकास्ट करने के लिए मैं सेल को भी कर दूंगी डेबिट, और यहाँ पर आ जाएंगे मेरे पास में कौन दीदी, जो कि है मेरी आशा दीदी, जिनको मुझे असलियत में भी डेबिट करना था सत्रह सौ से, ठीक है। और ये आ जाएंगी सेल दीदी आ जाएंगी मेरी पाँच हज़ार चार सौ से, और अंशुल को जितने से डेबिट किया था उतने से ही मैं कर दूंगी क्रेडिट, जो कि है मेरे पास में अमाउंट सेवन वन डबल ज़ीरो। समझ में आई ये एंट्री? ये थोड़ा सा ट्रिकी और क्रिटिकल एरिया होता है एंट्री सॉल्व करने का। सबसे पहली चीज़, अगर अमाउंट भी गलत है, व्यक्ति भी गलत है, तो जिस व्यक्ति को गलत पोस्ट किया था उसको अकॉर्डिंग रिवर्स कर दो। अगर डेबिट किया है तो क्रेडिट कर दो, और अगर क्रेडिट किया है तो डेबिट कर दो, ठीक है। ये समझ में आया? तो वो मैंने कर दी, वो मैंने कर दिया। अब उसके बाद में जितने से मेरी सेल या परचेज बड़ी घटी होगी उतने से उसका रिवर्स इफेक्ट दे दूंगी, और फिर जिस व्यक्ति के साथ में मुझे करना था उसको मैं उसकी जगह पे डाल दूंगी, तो उससे मेरी रेक्टिफाई एंट्री यहाँ पर आ जाएगी। अब आपके पास में ऐसे ही क्वेश्चंस होंगे आपके बुक में भी, वो आपको सॉल्व करने हैं। ये है हमारे पास में बिफोर ट्रायल बैलेंस वाले क्वेश्चंस, ठीक है। अब आपको देखना है सस्पेंस अकाउंट वाले क्वेश्चन, एक ही क्वेश्चन करवाया है, बाकी के आप लोगों को टेलीग्राम पर मिल जाएंगे, वहां पर जाकर आप लोग देख सकते हैं। सस्पेंस अकाउंट जब आप लोगों का बनता है वो कैसे बनता है, ये आप लोगों को जो एरर्स हैं वो कब पता चले, चले होंगे प्रिय जनतागण, आप लोगों के, अ, ट्रायल बैलेंस बनने के बाद में, पर बिफोर फाइनल Accounts, ठीक है। तो आप लोगों का सस्पेंस अकाउंट ओपन होगा और वो बुक वाला आपको क्वेश्चन वाला बोल कर बोलेगा कि सस्पेंस अकाउंट को खोलो। सबसे पहले यहाँ पर एंट्री है sales book was, was over, overcast by rupees two hundred. क्या हो रहा है आज? Sales book was overcast by rupees two hundred.
मेरी जो सेल बुक है वो ओवरकास्ट हो गई है दो सौ रुपये से, मतलब मैंने अपनी सेल को दो सौ रुपये से ज़्यादा बता दिया है, तो मुझे सेल को करना पड़ जाएगा कम। इसकी एंट्रीज बहुत इजी होती हैं, जो भी सस्पेंस अकाउंट वाले पार्ट है ना वो बहुत इजी होते हैं। तो मैं सेल को कर दूंगी कम। अब मुझे मालूम है सेल को कम करने के लिए मुझे करना पड़ जाएगा सेल को डेबिट, और उसके अपोजिट में तो और कोई नहीं आएंगे, सिर्फ प्रिय सस्पेंस अकाउंट आ जाएंगे, टू सस्पेंस अकाउंट, और सेल जितने से बढ़ाई थी उतने से ही कम कर दूंगी। ये आप लोगों की हो जाएगी रेक्टिफाइंग एंट्री, ठीक है। अंडरकास्ट ओवरकास्ट ऐसे ही चलता है। Good sold to Manohar for rupees पाँच हज़ार पाँच, फाइव पाँच सौ पचास वॉज पोस्टेड एज पाँच हज़ार पाँच सौ। भाई साहब बड़े ही निराले काम करे हुए हैं यहाँ तो लोगों ने। तो आप लोगों ने यहाँ पर जो काम किया है फोर नाइन फाइव ज़ीरो का जो घपला कर दिया है आप लोगों ने यहाँ पे, फोर नाइन फाइव ज़ीरो ही होगा ना, पाँच सौ, हाँ ठीक है, फोर नाइन फाइव ज़ीरो का ही आएगा आप लोगों का। हाँ तो सेकंड अकाउंट है आप लोगों के पास में कि good sold to Manohar for rupees five fifty was posted at five thousand five hundred, मतलब फोर नाइन फाइव ज़ीरो का घपला कर दिया, ज़्यादा बता दिया है। तो जिसको गलत बताया है, सेल तो हम लोगों ने, हम लोग ये अजम्पशन ले रहे हैं यहाँ पर जब ऐसा काम आता है कि हमारी सेल सही तरीके से पोस्ट हुई होगी, सेल की जो एंट्री है, सेल का जो अकाउंट है वो सही तरीके से गया होगा, बस गलती कहाँ करी है हम लोगों ने, मनोहर के साथ में। अभी वो जो इलेवन स्टेप्स पड़ी थी ना उसका एक पॉइंट है ये यहाँ पे। तो मनोहर के साथ में ही हम लोग उसको, मनोहर को ही छेड़ेंगे, सेल अकाउंट को हाथ हम नहीं लगाएंगे। तो मनोहर को मुझे करना था, जो डेबिट करना था वो मुझे करना था पाँच सौ पचास से, लेकिन कर दिया पाँच हज़ार पाँच सौ से। तो मुझे मनोहर को अब करना पड़ जाएगा कम, तो मैं कर दूंगी मनोहर को कम, क्योंकि मनोहर मेरा क्या है, डेटर है। अब डेटर जब कम करूंगी, जब मेरे असेट जो है वो कम होती है तो वो क्या हो जाती है, क्रेडिट, ठीक है। तो टू मनोहर, मनोहर आ जाएगा मेरे से फोर नाइन फाइव ज़ीरो से, क्योंकि इतने से ही कम करना पड़ेगा, तो आपका रेक्टिफाई एंट्री दिखा जाएगा कि पाँच सौ पचास से मनोहर आपका डेबिट हुआ है, और किसकी वजह से हुआ है, suspense account. Suspense account generally हम लिखते भी क्यों हैं कि हमें नहीं पता कि किस वजह से ये गलती हुई है, इसलिए उसको सस्पेंस में डाल दिया है। ढूंढते रहो जहां ढूंढना हो आप लोगों को, ठीक है। अब है purchase book was overcast by rupees eight hundred. Purchase जो है मेरी वो ओवरकास्ट हो गई है, मैंने परचेस को बढ़ा दिया है, तो परचेस को कम करना पड़ेगा। जब मेरा एक्सपेंस कम होगा, परचेस मेरा एक्सपेंस है, परचेस मेरी एक्सपेंस को जब मुझे कम करना होगा, तो जब मेरी मेरी एक्सपेंसेस कम होते हैं तो मैं उन्हें कर देती हूँ क्रेडिट। तो टू परचेस आठ सौ रुपये, और किस वजह से होंगे, सस्पेंस अकाउंट की वजह से।
आठ सौ रुपये। अब आपकी फुल एंड फाइनल एंट्री जो है आप लोगों की यहाँ पे वो आई हुई है कि परचेज रिटर्न, ये पीआर का मतलब है purchase return book was carried forward as one two two zero instead of rupees one one two zero. मतलब आपकी परचेज रिटर्न बुक का बैलेंस क्या होता है गाइस, जब अगर परचेज का बैलेंस डेबिट है तो परचेज रिटर्न का आप लोगों का होता है क्रेडिट बैलेंस, ठीक है। तो मतलब अकाउंट में आप लोगों ने उसको किस साइड पे दिखाया होगा, बाय साइड पर नहीं, टू साइड पर। तो टू बैलेंस कैरिड डाउन जो है वो आप लोगों का कैसा हो गया है, सॉरी कैरिड फॉरवर्ड ना, हाँ to balance carried down carried forward, हाँ। तो आपका जो बैलेंस कैरिड फॉरवर्ड जो है वो आप लोगों ने गलत डाल दिया है, मतलब कम ज़्यादा से कर दिया है उसको, ठीक है। परचेज रिटर्न बुक को आपने ज़्यादा से कैरी फॉरवर्ड कर दिया तो कम करना पड़ेगा। अब परचेज रिटर्न बुक का जो नेचर होता है वो होता है क्रेडिट नेचर का, तो अगर हम उसको कम करेंगे तो वो हमारे लिए बन जाएगी डेबिट करनी पड़ जाएगी। तो परचेज रिटर्न को आप लोग डेबिट कर देंगे, डेबिट, और किसकी वजह से होगा गाइज, टू सस्पेंस अकाउंट, ठीक है। कितने से, वन टू टू ज़ीरो में से वन वन टू ज़ीरो आप लोग माइनस कर दीजिए तो यहाँ पर आपके पास में आएगा आंसर सौ रुपये से। सौ रुपये से आप लोगों ने आपके परचेज रिटर्न बुक का जो बैलेंस है वो ज़्यादा बता दिया था, तो अब आपको वो सौ रुपये कम करने पड़ेंगे। बस इतना सा यहाँ पे काम है यहाँ पे, ठीक है, इतना ही करना था। जब भी सस्पेंस अकाउंट बनता है ना तो क्या होता है कि आप लोगों के लिए ईज हो जाता है कि आपको सिर्फ क्लियर वाला कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, बाकी आप लोग एंट्री कर देते हैं। एंट्रीज फंसती कहाँ है, जब आप लोग बिफोर ट्रायल बैलेंस एंट्री को ढूंढने जाते हो, तब आप लोगों को अकाउंट को देखना पड़ता है, रॉन्ग एंट्री, करेक्ट एंट्री और रेक्टिफाइंग एंट्री बनानी पड़ती, तो उससे आ जाता है। अब दो क्वेश्चन तो मैंने यहाँ पे सॉल्व करा दिए हैं आप लोगों के, और ये चैप्टर आप लोगों का हो चुका है ख़त्म, ठीक है, कंप्लीटली ख़त्म हो चुका है। यहाँ पर आपको सिर्फ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, जो कि क्वेश्चंस मैं आप लोगों को टेलीग्राम पर फॉर श्योर डलवा दूंगी, तो आप लोग उससे प्रैक्टिस कीजिए, अपनी बुक से प्रैक्टिस कीजिए, जो आपकी रेफरेंस चल रही है उससे भी कीजिए। तो आज की तो सभा यहीं ख़त्म होती है। अब हम लोग मिलने वाले हैं नए चैप्टर के साथ में, जो कि आप लोगों का होने वाला है लास्ट चैप्टर एटीन्थ। अब मेरा आप लोगों से एक क्वेश्चन है जिसका आपको आंसर कमेंट्स में देना है कि बहुत सारे स्कूल्स में क्या होता है ना कि कंप्यूटर accounting जो आपको नाइनटीन या ट्वेंटी चैप्टर है वो नहीं पढ़ाया जाता है, ठीक है, वो हमारे सिलेबस में भी नहीं होता है, बोर्ड्स वाले भी नहीं पूछते हैं, पर मेरा ये आ, हमें भी नहीं पढ़ाया गया था, मैंने भी नहीं पढ़ा है, वो हमारे स्कूल में नहीं पढ़ाया गया था। पर क्या आप लोगों के स्कूल में पढ़ाते हैं? आपके स्कूल में पढ़ाया गया है? अगर अगर आंसर यस है तो मैं यहाँ चैनल पे भी पढ़ा दूंगी, अगर नहीं है तो फिर हम उसे स्किप कर देंगे, क्योंकि जनरली वो स्कूल्स के अंदर नहीं पढ़ाया जाता है। पर अगर आपके स्कूल में पढ़ाया जा रहा है तो बिल्कुल हम पढ़ाएंगे उसको। तो आप लोग प्लीज़ कमेंट में आंसर कीजिएगा कि आपके स्कूल्स में नाइनटीन चैप्टर जो कि होने वाला है आप लोगों का कंप्यूटर्स accounting, ठीक है, इस यूनिट का लास्ट चैप्टर, मतलब Term 2 का लास्ट चैप्टर जो है वो अगर आप लोगों के स्कूल में पढ़ा रहे हैं तो वो आपको Padhle eleven तीस Commerce पर भी मिल जाएगा, और अगर नहीं तो फिर उसे स्किप कर देंगे। और हमारा लास्ट वीडियो जो रहेगा वो रहेगा फाइनल Accounts की प्रिपरेशन का।
ठीक है, तो अब हम लोग मिलेंगे नए वीडियो में। तब तक आप लोग रेक्टिफिकेशन को सॉल्व कीजिए, रेक्टिफिकेशन ही करते रहिए। Wear a mask, do sanitization, घर पर रहो, सुरक्षित रहो, सेफ रहो एंड अपना ध्यान रखते रहो, स्माइल करते रहो क्योंकि वो बहुत प्रीशियस है, बहुत अच्छी है। I hope आप लोगों को वीडियो समझ में आया होगा। कहीं भी प्रॉब्लम रही हो, कुछ भी समझ में नहीं आया हो तो please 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 do let me know in the comment section. मैं मिलूंगी नए वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखो, घर पर रहो, सुरक्षित रहो। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय, टेक केयर।